नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल देव जी के ट्रिक्स में तो दोस्तों हम लोग आपर अमेशा की तरह हिंदी का फुल टेस्ट लगाएंगे जहां पर आपके 50 प्रस्ण होते हैं और इसके पहले भी आपके प्रेक्टिस इट बनाए गए है आपके प्लेलिस बनिए है वाँ पर आप सबी वीडियो दे सकते हैं अगर नए तो चैनल को सब्क्राइब भी कर लिजए अवाज आ रही है अवाज आ रही है किलियर है चलिए तो इस्टाट करते हैं यहाँ पर आपका प्रस्ण दिया है कि देश रच्छा के लिए प्रतेक नागरी को रहना चाहिए क्या रहना चाहिए भई तो यहाँ पर आपका सही जवाब क्या बर जाएगा चले जवाब बरें और यहाँ पर जवाब आपका सही हो जाएगा उद्धत रहना चाहिए क्या होना चाहिए option right है आपका बरना हो जाएगा यहाँ पर यहाँ पर क्या रहेगा B उद्धत मतलब क्या होता है उद्धत मतलब होता है तैयार रहना ठीक है तैयार रहना नेस कोशन है कि परिक्रमा में उपसर्ग है परिक्रमा और परिक्रमा क्या हो जाएगा आपका परी ठीके पर यहाँ पर उपसर आज़ेगा विल्कुत सही है option आपका D हो जगा परी उपसर आपका यहाँ पर है ठीके next question है निम्नांकित में से कौन साथ तदभो सब्दे तो यहाँ पर देखते हैं तदभो और तदभो यहाँ पर आपका जवाब option B घोड़ा ठीके घोड़ा क्या है तद्वाव है इसका तद्सम क्या बनता है घोटक बनता है चलिए next question कटपुतली बनना मुहारे का अर्थ लिखिए कटपुतली बनना कटपुतली बनना मुहारे का अर्थ क्या हो जाएगा दूसरों के संकेत पर चलना ठीक है option आपका जवाब C हो जाएगा बिलकुत सही जवाब है दूसरों के संकेत पर चलना सही जवाब C हो जाएगा अगला है भयानक रस की उत्पत्ती कब होती है भयानक रस की उत्पत्ती कब होती है भयानक रस की उत्पत्ती तो भय की स्थिती होने पर होती है ठीक है D नमर हो जायगा भय की स्थिती उत्पन होने पर आपका भयानक रस होता है ठीक है? Next question है किन्यम्न पंकियों में कौन सा रस है? कौन सा रस है? 32 लालाच लाल की मुरली धरी लुकाये 100 करे भवन हसे, दैन कहे नतिजाये तो यहाँ पर आपका जवाब क्या हो जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा दिखे यहाँ पर यह है आपका स्रंगारस ठीक है स्रंगारस है वह भी संयोग स्रंगार में कौन संयोग स्रंगार ठीक है option आपका C हो जाएगा Next question है कि निम्न से निसेध वाचक वाग का चैन कीजिए सेवन नमबर सेवन नमबर निसेध वाचक और जिसके आरम्म में क्या आता है वो आपके निसेध वाचक होते हैं ठीके तो आपका B नमबर हो जाएगा Next question है कि सुरे कान त्रिपाठी निराला की कावे रचना निम्न से है सुरे कान त्रिपाठी निराला की कावे रचना कौन सी हो जाएगी जूही की कली ठीके option B हो जाएगा जूही की कली ये निराला जी की प्रथम कावे रचना याद रखे option आपका B हो जाएगा अगला है गुण के विरुद्ध नाम होना के लिए लोकोपती गुण के विरुद्ध नाम होना मतलब इसका सही क्या होगा गुण के विरुद्ध नाम होना मतलब आंक के अंदे नाम के नयन सुक option D यहाँ पर सही हो जाएगा आंक के अंदे नाम नयन सुक आकास को छूने वाला के लिए सब्द क्या बनता है आकास को छूने वाले को गगन चुम्बी बोलते हैं याद रखे सी नमबर वोज़ेगा गगन चुम्बी ठीके नेस कोचन है कि वाक की को सुधार ये बाढ़ पीडित लोगों को धन की अवस्चता है धन की आओ सकता है तो धन और धन में क्या उनको धन देना ज़रूरी है धन की जगा हम कुछ दूसरा भी दे सकते हैं न तो क्या सकते हैं रोटी कपड़ा और माकान यहाँ पर सही जवाब बारेगे ए नमबर अगला है यहाँ पर दिया है सुप्रिनेशन ठीके सुप्रिनेशन सब्ध का अर्थ किया बताइए यहाँ पर आपका हो जेगा सेवनिब्रत अर्थात पेंशन बोलते हैं ठीके सेवनिब्रत अर्थात पेंशन ओन नमबर निश्क कोशन है सही वीकल पक्रचुनिये पल्लवन में सूत्रवा के विचार या भाव को यहाँ पर बताना है किसका विस्तार दिया जाता है तो पल्लवन में सूत्रवा की विचार या भाव को भाव को मात्र विस्तार दिया जाता है यहाँ पर जवाब आपका भी भरा जाएगा ठीके B number Next question है चंद में विराम अतवा ठायराओ को कहते हैं चंद में विराम अतवा ठायराओ को क्या कहते हैं तो याद रखे चंद में विराम अतवा ठायराओ को बोलते हैं यती आप कसी हो जाएगा यती हो जाएगा यती हो जाएगा याद रखेगा ठीके नेस्ट कोईशन दिया है फर्स्ट वास सिक्सी की निश्ची संक्या है ठीक है और ये बारा प्रस्ण आप लोग सौल कर सकते हैं आसानी से हमेशा आप सौल कराते हैं ठीक है चलिए यहाँ पर आपका दिया है वह आपको करम में लिखिए वही चीज है किनारे खड़ा पांच वा लड़का पाने में गिर पड़ा ठीक है इनको करम से आपको अगर लगाएंगे इस प्रकार से ठीक है थोड़ा सा आपको छोटा देखेगा इस करन से बस एक सेंटेंस बनाना और कोई भी प्रस्ण हो सकता है आपका ठीक है चलिए ठोस का विलोम बताईए ठोस का विलोम सब्द ठोस का विलोम क्या होगा 17 नमबर और ठोस का विलोम हो जाएगा तरल हो जाएगा बी नमबर हो जाएगा तरल ठीक है तरल बी नमबर आपका हो जाएगा अगला है सूरेश के लिए सही संद्विचेद सूरेश सू नमबर बिल्कुश सही जवाब है अगला है अंकुरित में प्रत्य में प्रत्य यहाँ पर पर्चम निमने से किसका पर्यवाची सब्द है, पर्चम निमने से किसका पर्यवाची है, पर्चम, और सही जवाब क्या होज़ेगा आपका, तो भीस का जवाब यहाँ पर आपका होज़ेगा, यह कह सकते हैं पता का, ठीके, यह कह सकते हैं केतन, यहाँ पर आपका जवाब एफो जएगा केतन ठीके नेस कोशन दिया है पद्यांस और पद्यांस में आपको जो है पढ़के आप को अंसर देना होता है और यह आप आसानी से कर सकते हैं हिखें चलिया पर आपका दिया है जुर्मटकार्थ यहाँ पर आप उसे दिया है चलिए यहाँ पर 26 नमबर किन्यमन पंक्तियों में छंद का चैन कीजिए नील सरोरू स्याम तरुन वरुन वारिजनयन करों सो मम उर्स धाम सदा और सागर सैन 26 नमबर यहाँ पर सही आपका जो छंद है कौन सा लंग है चंद है तो यहाँ पर आपका जवाब सही क्या हो जाएगा तो देखे आपका एक दो तीन चारप्रॉत यो सही पोछन है ने मदें सही वर्तनी केचन कीज dire सही वर्तनी पूछा है चलिए यहाँ पर देख लिजे सही वर्तिनी कौन सी है 27 चले यहाँ पर आपका परिष्थिती परिष्थिती आपको जो सी नमबर है यह इस प्रकास से सही लिखते हैं जिन पंक्ति में अलंकार है जै लच्मी सी उदित हुई डैस के बाद आपका सी लगी है और यहाँ पर आपका जो है आपका अगले दोपाहर का समय क्या कहलाता है दोपाहर का समय क्या कहलाता है तो दोपाहर का समय होता है उसे हम लोग मध्यां बोलते है ठीक है मध्यां ऑप्शन आपका सी होजेगा धूप दीप में समास धूप दीप में समास धूप और दीप क्या होजेगा धूप और दीप यहा अगें, महोधार्य का संद भीचेद महोधार्य का संद भीचित तो महोधार्य का संद भीचेद होगा महाधन अउदार्य अर्तात बड़ा और Saky R to तो यहां पर 32 को उप्सन राइट आपका हो जाएगा अबी नंबर महाधन ओधार हो जाएगा चीक कैसी लज्जा की बात या वाकि किस विरामचिन से संब्धी थे यहां पर किस प्रकार का विलामचिन प्रियोग करेंगे तिस नंबर तो यहां पर आपका जो हो जाएगा आपका बिस्मयाद सुचक में ठीक है यह घंडा का बोध हो रहा है और इस प्रकार से आपका होने चाहिए था बिस्मयाद बोध है ठीक है ए नंबर अगला है निम से किस सब्द में अनुसर का प्रियोग किया गया है अनुसर का प्रियोग और अनुसर का प्रियोग यहाँ पर देखते हैं मतलब कि नाक से निकलने वाली सीजे हूँ ठीकि मतलब क्या है कि कोई सब्द बोलो तो नाक और मुझ दोनुस निकलेगा तो देखो यहाँ पर दिया है गंदा है ना को अनुस्तर बोले जाता है तो गंदा यहाँ पर सी नमबर आपका सही हो जाएगा चले बिल्कु सही है अगला निम्लिकित पंक्ति में उप्युकत अलंकार बताईए आजो तरयोना ही रहयो शुर्त सेवत इत्र रंग यहाँ पर आपसे अलंकार पूछा है बई तो यहाँ पर आपका जो जवाब हो जाएगा सही क्या होगा 35 नमबर में तो यहाँ पर आपका स्लेश अलंकार अगला कोशन है यह पुरुस्तक अभी छपी है रिखांकी सब्द क्या है यहां पूस्तक यहां सब्द दिया है और यहां सब्द आपका क्या है यहां सब्द जवाब का है यह आपका कह सकते हैं एक सारवनामिक है ठीके सारवनाम देशाता है तो सारवनामिक भी सेसंड हो जाएगा ठीके अगला है कि इस वाक को संयुक्त वा वाकुम बदलना है और सई तो वाकुम बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा तो यहां पर आपका जवाब देखी कठोर बनो परंत सहरदे बनो ए नमबर आपका सही होगा जो ठीक से करता विपालन ना कर सके इना नेक सब्दों के लिए एक उचित सब्द चुनिए जो ठीक से करतब पालन ना कर सके क्या कहेंगे इसे तो इसे हम लोग बोलेंगे करतब पालन कर सके इन सब्द समू के लिए सब्द जो होगा इसे बोलते हैं किंकर तब भी मोड कौनसा भी नंबर हो जाएगा भाई ठीके ये बाला आपका हो जाएगा ठीके, अगला सब्द सक्ती कितने प्रकार की होती है, सब्द सक्ती कितने प्रकार की होती है, सब्द सक्ती, अप ले नया कुशन है, और याद रखे तीन प्रकार की, ठीके, तीन प्रकार की होती है, एक होता है आविधा, दूसरा होता है लच्छना, तीसरा होता है बेंजना, ठीक है तीन प्रकार की दिन किस प्रकार का सब्द होगा दिन दिन किस प्रकार का सब्द है तो इसे क्या हम तोड़ सकते हैं अलग कर सकते हैं अर्थ निकाल सकते हैं नहीं कर सकते हैं तोड़ने के बाद अर्थ नहीं निकलेगा तो ऐसे सब्द अबते होते हैं रूट सब्द ह को हम लोग अभिकार करने के बाद भी उसका अर्थ कोई नहीं निकाल पाए ठीक है रूट सब्दा अर्था इसे तोड़ने पर कोई अर्थ नहीं निकलेगा गेहूं में कौन सा लिंग है गेहूं कैसी है कि कैसा है गेहूं कैसा है अतत पूरुस जातिका बोध करा रहा है इसल कंकाल कंगाल तो कंकाल कंगाल सब्द के सही यूग में जुआप की होंगे कौन होंगे 42 नहीं तो 42 को Davidson राइट आपका सही जवाब यहांपर देखे कंकाल मतलब अस्ति होता है कंगाल मतलब पंजर यहां पर आपका जवाब हो जागा ओ यह वाला हो जागए ठीक है अस्ति मनवाने के लिए किया गया अंदोलन जो आपका अंदोलात्मक अगरा होता है उसके लिए क्या प्रयोग करते हैं किसी सत्ता के विरुद ठीके किसी सत्ता के विरुद अपना मनवाने के लिए जो होता है इसे हम लोग क्या बोलेंगे तेतारेश नंबर तो इसे बोलते हैं हम लोग सत्यागरा अपसने उजएगा सत्यागरा अगला है रीवा से संपादित भारत भ्राता समाचार पत्र का प्रकासन कब किया गया तो यह किया गया था वर्स 1887 भी आपका सही जवाप सी हो जाएगा ठीके इसे जनसाधारण और राश्ट्रेम के राखी की लाज नाटक के लेखक कौन हो जाएगे तो राखी की लाज नाटक के लेखक आपके जवाब ऑप्सन ए हो जाएगा ब्रंदा वनलाल वर्मा ऑप्सन राइट आपका ए हो जाएगा ब्रंदा वनलाल वर्मा हो जाएगा अगला है अनांसी का संबंद होता है अनांस ओधी किस उबासा वर की बोली है ओधी ओधी किस उबासा की है तो ओधी हमने बताया था यह आपकी पूर्वी हिंदी के अंतर गता था यह ABC वाली ठीके तो आपका भी हो जाएगा ABC मतलब क्या हुआ ओधी बगेली और 36 गड़ी ठीके ट्रीक होती है चूटी सी चले अगला है तदबहुत असम युगम में कोई युगम गलत है इसका जवाब आपको देना है गलत युगम का उनसा है ठीक है 48 में तो दिया है बाजा वाद्दि बिलकुस सही है वक का दिया है वत्स वक का वत्स दिया है तो भई वत्स होता है बच्चे का है ना तो इस प्रकास यह तो क्रिया के अधारबर ठीक है और संसी हो जाएगा क्रिया के अधारबर होता है मैं जाता हूं मैं जाती हूं तो जाता जाता मतलब पुलिंग जाती मतलब इस्तिरिंग जाना क्या होगे क्रिया होगे ठीक है इस प्रकार से अगला इन में से कौन सा सब्द विसेशन नहीं है विस प्रकास से आपके 50 प्रस्णूवें थे तो आज की वीडियो में इतना ही ठीक है मिलते हैं नए वीडियों तत्यक्री धन्वाद जहीं जबारत